Hello aspirants, I welcome you all at Parcham classes. देखिए, आज के सेशन में हम लोग यूनियन एंड इट्स टेरिटरी को आगे बढ़ाते हैं। अभी तक हम लोगों ने आर्टिकल वन टू आर्टिकल फोर समझ लिए थे। यूनियन क्या होता है, टेरिटरी क्या होता है, आर्टिकल वन, टू, थ्री एंड फोर क्या कहते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में हम लोगों ने जानकारी प्राप्त कर ली थी। अभी बहुत सारी और चीज़ें यूनियन के बारे में, स्टेट्स के बारे में, टेरिटरीज के बारे में भी पेंडिंग है कि इसका हिस्ट्री क्या था, जब अंग्रेज थे तब कैसे था, कैसे प्रिंसली स्टेट भारत के अंदर आए हैं, सिक्किम का क्या सिलसिला था, इन सब चीज़ों के बारे में हमें अभी डिस्कस करना है जो हम आज के सेशन में करेंगे। ठीक है, तो आगे बढ़ने से पहले हम लोग आपको बता दें कि PARCHAM Classes ने सवाल नाम की ये ई बुक जो करंट अफेयर की ऑब्जेक्टिव बुक है, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की बुक है, ये आप लोगों के लिए तैयार कर दी है। ये बुक चार पार्ट्स के अंदर आएगी। ठीक है, तीन तीन महीने के जो क्वेश्चंस हैं, करंट अफेयर के क्वेश्चंस जो हैं, उसकी पीडीएफ आपको इसमें मिलेगी। सॉफ्ट कॉपी के अंदर ही अवेलेबल है, हार्ड कॉपी में अवेलेबल नहीं है। जो भी स्टूडेंट्स इसको एंजॉय करना चाहता है, आप लोग हमारा सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, जिससे पूरे साल का कंपाइलेशन आपको मिल जाएगा। और जो स्टूडेंट सब्सक्रिप्शन नहीं ले रहे हैं फिर भी चाहते हैं कि ये बुक का डाटा उनको मिले, तो वो लोग भी parchamclasses डॉट इन से इसकी क्वार्टरली बुक जो है उसकी पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो Parcham ऐप पे उन स्टूडेंट्स को मिलेगी जो पूरे साल का कंपाइलेशन चाहते हैं एक बार में, जिन्होंने सब्सक्रिप्शन लिया है। जिन्होंने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है उनको parchamclasses डॉट इन से ये पीडीएफ मिल जाएगी जो क्वार्टरली बेसिस पे उनको मिलेगी। अभी पहले क्वार्टर की बुक जो है वो आ चुकी है, आप लोग एंजॉय कर सकते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले कुछ कोर्सेज के बारे में और प-, आप, अ, पता कर लें। एक कोर्स चल रहा है हमारा SSC जनरल अवेयरनेस का कोर्स, जो बिल्कुल रिकॉर्डेड है, जिसके अंदर जो भी रिसेंट अपडेट्स होती रहती हैं वो इसके अंदर हम इंक्लूड कर देते हैं। पूरी टीम ने मिलकर इस कोर्स को प्रिपेयर किया है। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, polity, स्टैटिक जी के सब कुछ इसके अंदर कवर होगा और डे वन पे सिलेबस आपके हाथ में होगा, आपको कोई इंतजार नहीं करना है। टीचर बीमार हो गया, टीचर को कुछ हो गया, आपको कोई परेशानी की जरूरत नहीं है, बिकॉज डे वन पे ही सिलेबस आपके हाथ में होगा। एक और कोर्स इकोनॉमी का है, जिसके अंदर हिस्ट्री, जिसके अंदर बिल्कुल जीरो से लेके हाई लेवल तक की पूरी क्लासेस जो है वो आपको रिकॉर्डेड फॉर्मेट में कवर्ड मिलेंगी। दोनों ही कोर्सेज पे अगर आप कुछ छूट लेना चाहते हो, कुछ डिस्काउंट लेना चाहते हो, then use code Payal ten to get ten percent extra off. This is my code Payal ten. ठीक है, तो अभी थोड़ा सा रिकॉल करते हैं हमने क्या पढ़ा था। हमने कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस पढ़े थे और फिलोसॉफिकल बेसिस पढ़ा था यूनियन एंड इट्स टेरिटरी का। आर्टिकल वन टू आर्टिकल फोर हम लोगों ने कवर कर लिया था।
फेडरेशन का क्या मतलब है, यूनियन का क्या मतलब है, क्यों इंडिया को फेडरेशन नहीं कहते यूनियन कहते हैं, इन सब बातों को हमने डिटेल में पढ़ा था। आर्टिकल 2, आर्टिकल 3, आर्टिकल 4, इन सब चीजों के बारे में हमने पढ़ा था, ठीक है। और कुछ क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था और वो क्वेश्चन का बहुत बेहतरीन आंसर आप लोगों ने दिया है, बहुत अच्छा, क्लैपिंग फॉर यू गाइस। और बहुत अच्छे आप लोग रिस्पॉन्स दे रहे हैं, बहुत अच्छे आप लोग आंसर्स दे रहे हैं कमेंट सेक्शन में। मैं हर किसी का कमेंट चेक करती हूँ। बहुत स्टूडेंट ऐसे हैं जो बहुत ऐसे मेरा मनोबल बढ़ा देते हैं, बहुत मोटिवेट कर देते हैं मुझे कि न जाने मैं और कितना कंटेंट आप लोगों को प्रोवाइड करा दूँ, ठीक है। तो अभी आगे हम बढ़ते हैं आज की क्लास में। अब हमें क्या पढ़ना है, हिस्ट्री ऑफ state reorganization. अब देखो क्या था, जिस समय अपने यहाँ पे अंग्रेज थे, ठीक है, जिस समय अपने यहाँ पे अंग्रेज थे तो पूरा भारत कैसे बटा हुआ था। जो जिस समय अपने यहाँ पे अंग्रेज थे उस समय भारत के अंदर दो तरीके का इंडिया मैं कहूंगी, इंडिया के दो पार्ट्स बने हुए थे। एक को मैं कहूंगी ब्रिटिश इंडिया, क्या कहा मैंने, ब्रिटिश इंडिया, ठीक है। और एक को हम क्या कह रहे हैं, एक को कह रहे हैं प्रोविंसेस। क्या कहा, प्रोविंसेस, प्रांत, इसको हिंदी में कहेंगे प्रांत, ठीक है। और ये क्या हो गया, ब्रिटिश भारत, ब्रिटिश भारत, ठीक। अब इस ब्रिटिश भारत में भी दो टुकड़े मैं बना सकती हूँ, ठीक है। ब्रिटिश भारत के कैसे दो टुकड़े, इसके अंदर कुछ स्टेट थे जिनको हम कह रहे थे चीफ कमिश्नर स्टेट। क्या कह रहे थे, चीफ कमिश्नर स्टेट्स, यानी कि मुख्य आयुक्त वाले राज्य थे चीफ कमिश्नर स्टेट। ऐसे चार स्टेट जो थे वो चीफ कमिश्नर स्टेट्स थे। ये वो स्टेट थे जहां पे डायरेक्टली, जैसे आज के दिन UT होते हैं ना, United union and its union territory होती है जिनको डायरेक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट कंट्रोल कर रही है, ऐसे ही ये चीफ कमिश्नर स्टेट होते थे जिनको डायरेक्ट वायसराय कंट्रोल करता था, डायरेक्ट वायसराय कंट्रोल करता था। और दूसरे कौन से थे, गवर्नर जनरल वाले स्टेट होते थे, जहां पे गवर्नर जनरल होगा, जैसे आप पढ़ते थे ना बंगाल का गवर्नर, बॉम्बे का, मद्रास का, तो एक तो थे गवर्नर जनरल वाले राज्य, एक थे चीफ कमिश्नर स्टेट थे। चीफ कमिश्नर स्टेट जैसे कुर्ग था, बलूचिस्तान था, अजमेर था, ये डायरेक्टली वायसराय के अंडर आते थे, ठीक है। और जो ये था ये गवर्नर जनरल वाले थे। यहाँ पे ये प्रोविंसेस हो गए, ठीक है, भारत के अंदर प्रोविंसेस हो गए हैं। अब देखो हो क्या रहा है आगे कि एक और शब्द आप लोग किताबों में पढ़ोगे, प्रिंसली स्टेट्स। ये प्रिंसली स्टेट्स कौन थे? ये ये जैसे आप देखोगे हैदराबाद एक प्रिंसली स्टेट था, ठीक है। हैदराबाद के बाद मैं कहूं कि जूनागढ़ एक प्रिंसली स्टेट था, जम्मू कश्मीर एक प्रिंसली स्टेट था। ये प्रिंसली स्टेट क्या होते थे? ये ऐसे एरिया थे जिन एरिया के अंदर एक किंग बिठा दिया जाता था, एक किंग बिठा दिया जाता था। उस किंग को कहा जाता था भैया तुम इस एरिया के राजा हो, ये प्रजा तुमको जानती है, हमको नहीं जानती, लेकिन किंग तुम अपनी इच्छा से कुछ नहीं कर सकते, तुम सारा एक्शन वही करोगे जो हम तुम्हें करने को कहेंगे। यानी किंग सॉवरन नहीं होता था।
और इस काम के बदले किंग को पेंशन मिलती थी। जो रेवेन्यू राज्य का होता था, जो कोष राज्य का होता था, वो राजा को नहीं मिलता था, वो ब्रिटिशर्स ले जाते थे और उस कोष में से कुछ पेंशन जो है राजा की बांध दी जाती थी। तो इस तरीके से जहां राजा बैठा होता था उसको प्रिंसली स्टेट्स कह रहे हैं। 552 प्रिंसली स्टेट्स मेन मेन, ऐसे तो 565 थी, but 552 main main princely states जो थी वो भारत की थी, जिसको सरदार वल्लभ भाई पटेल ने भारत के अंदर यूनिफाई करने में बहुत अहम भूमिका निभाई थी। तो अभी हमने जाना कि ब्रिटिश इंडिया जहां पे ब्रिटिश गवर्नमेंट का राज है, वाइस चीफ कमिश्नर स्टेट चार थे, ठीक है, गवर्नर जनरल वाले कुछ स्टेट्स थे। इस तरीके से पूरा भारत बटा हुआ था, कहीं प्रोविंस तो कहीं प्रिंसली स्टेट्स। तो इस तरीके से पूरा भारत जो है वो बटा हुआ था। अब देखो 1956 से पहले क्या हुआ था, फिर बताऊंगी 1956 क्यों हम बात कर रहे हैं। 1956 से पहले चार भागों में अपना भारत बांट दिया। Part A, no former governors province, मतलब ऐसे प्रांत होते थे जहां पे गवर्नर बैठे होते थे, ठीक है, जैसे वॉरेन हेस्टिंग बैठा है, कोई और बैठा है, तो ये गवर्नर बैठे थे। पार्ट बी के अंदर कौन आते थे, जहां पे प्रिंसली स्टेट्स होते थे, मैंने आपको बताया प्रिंसली स्टेट्स क्या होते हैं, ठीक है। पार्ट सी में कौन थे, प्रिंसली स्टेट्स के साथ साथ चीफ कमिश्नर स्टेट, मैंने आपको बताया जहां पे डायरेक्ट वायसराय का रोल होता था। तो प्रिंसली स्टेट्स के साथ साथ चीफ कमिश्नर स्टेट्स होते थे पार्ट सी में, और पार्ट डी में अकेला अंडमान एंड निकोबार था, ठीक है। अब होता क्या है, 1956 में स्टेट को रीऑर्गेनाइज किया गया, क्योंकि वो तो चले गए, बोले इतनी जरूरत ही नहीं है आपको कि यहाँ गवर्नर बैठेगा या राजा बैठेगा, बोले राजाओं का तो खेल ही खत्म हो गया, अब कोई राजा रानी तो रहा ही नहीं ना, तो हम लोगों को स्टेट रीऑर्गेनाइज करना पड़ेगा। तो भारत ने क्या किया, 1956 में सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लेके आए। कौन सा? सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट लेके आए 1956 का। और हमने क्या किया, इस पूरे स्टेट को रीऑर्गेनाइज कर दिया, पूरे भारत को रीऑर्गेनाइज कर दिया। और इस रीऑर्गेनाइज में क्या किया हमने, रीऑर्गेनाइज में हमने ये part A B C D ये सब काट दिए हमने, बोले ऐसा कुछ नहीं होगा, सिर्फ दो ही हिस्से होंगे, एक को कहेंगे स्टेट और एक को कहेंगे यूनियन टेरिटरी UT, बोले बस ये दो ही चीज होंगी। और इस तरीके से 1956 में 14 राज्य बना दिए और 6 यूनाइटेड यूनियन एंड टेरिटरीज बना दी, मतलब कि केंद्र शासित प्रदेश बना दिए। इस तरीके से भारत में ये चारों डिवीजन हटा के हमने क्या किया, स्टेट 14 बना दिए और UT 6 बना दी। अभी इनका सफर देखेंगे कौन सा राज्य कब बन रहा है, ठीक है। तो ये हमने 1956 में कर दिया, ये फोर फोल्ड डिवीजन को हमने अबॉलिश कर दिया। अब मैंने आपको क्या बताया कि दो कैटेगरी थी, एक तो थे ब्रिटिश प्रोविंस और एक थे प्रिंसली स्टेट्स, ठीक है। ये आपको यहां दिख रहा है प्रोविंसेस और प्रिंसली स्टेट्स जिनके अंडर एक राजा होता था, ठीक है। अब होता क्या है, जब इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट आता है, जो लॉर्ड माउंटबेटन थे, लॉर्ड माउंटबेटन हमारे लास्ट गवर्नर, इनकी वजह से इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट आता है 1947 का। और इस इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947 ने क्या कह दिया, इन प्रिंसली स्टेट्स को एक ऑप्शन दे दिया। क्या कहा इनको, क्या कहा अभी बताती हूं, पर जो भारत था, जो ब्रिटिश इंडिया था, उस ब्रिटिश इंडिया को दो डोमिनियन में बांट दिया। किसमें? दो डोमिनियन में बांट दिया ब्रिटिश इंडिया को। ये डोमिनियन क्या होता है ये मैंने आपको बताया था कि कानून बनाओगे तुम, लेकिन उसको फाइनलाइज करेगी लंदन की गवर्नमेंट, ब्रिटेन की गवर्नमेंट। ये डोमिनियन था। हम सॉवरन कब बने? ब्रिटेन, मतलब ब्रिटेन की चंगुल से पूरी तरीके से कब छूटे? जब हमारा खुद का संविधान बन गया और हमारे खुद के राष्ट्रपति बन गए और जो राष्ट्रपति सिग्नेचर करने लगे बिल को एक्ट बनाने में, तब हम सॉवरन बने हैं, तब हम रिपब्लिक बने हैं। अदरवाइज हम डोमिनियन ही थे 1947 से 1950। जिसको डोमिनियन शब्द का मतलब नहीं पता वो प्लीज प्रीवियस सेशन देखना, उसमें आपको क्लियर हो जाएगा। यानी कि क्या किया इन्होंने, दो डोमिनियन बना दिए। कौन कौन से? एक बना दिया पाकिस्तान, एक बना दिया इंडिया। अब धर्म के नाम पे, रिलीजन के नाम पे दोनों देशों का बंटवारा हो रहा है। कहा जो मुस्लिम मेजोरिटी एरिया है वो पाकिस्तान में चला जाएगा और जो हिंदू मेजोरिटी एरिया है वो इंडिया में यानी हिंदुस्तान में रह जाएगा। इस तरीके से दो टुकड़े कर दिए गए, दो डोमिनियन बना दिए, एक पाकिस्तान डोमिनियन बना दिया, एक इंडिया डोमिनियन बना दिया। अब इन प्रिंसली स्टेट्स का क्या होगा? अब प्रिंसली स्टेट्स को यह कह दिया कि भाई साहब, राजाओं जी, तुम्हारी इच्छा है, तुम चाहो तो पाकिस्तान में चले जाओ, तुम चाहो तो इंडिया में चले जाओ, और तुम चाहो तो इंडिपेंडेंट रहो। अब सरदार वल्लभ भाई पटेल का दिमाग घूम गया, बोले ऐसे तो राजाओं को इतनी छूट दे दी, पता नहीं कौन कहाँ चला जाएगा, कुछ ना कुछ करके मुझे इन सबको भारत में लाना है। और वो सफल भी रहे भारत में लाने में। कहीं पे फोर्स का यूज किया तो कहीं टैक्टिक्स का यूज किया, कहीं डिप्लोमेसी का यूज किया, कहीं वार्तालाप का यूज किया, और कहीं पे राजा खुद चाहते थे कि हम भारत में आए। और इस तरीके से लगभग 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 549 जो प्रिंसली स्टेट्स हैं वो भारत के अंदर मिला दिए गए। दिक्कत हुई तीन में, मेनली तीन कौन कौन से थे? एक था जूनागढ़, एक था जम्मू कश्मीर और एक था हैदराबाद। इन तीनों को भारत में मिलाने में बड़ी प्रॉब्लम हो रही थी, क्योंकि राजा कह रहे थे हम तो इंडिपेंडेंट रहेंगे। तो लेकिन जो पटेल साहब है वो नहीं चाहते थे कि ये इंडिपेंडेंट रहे, उन्होंने बहुत कन्विंस किया इनको कि तुम भी भारत में आ जाओ। तो कुछ इस तरीके के हालात हुए कि इन्होंने भी इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन यानी भारत के अंदर जो विलय पत्र है वो साइन कर दिया इन तीनों ने भी। मैं डिटेल में नहीं जा रही, हैदराबाद में क्या हुआ, जूनागढ़ में क्या हुआ, कश्मीर में क्या हुआ, मैं डिटेल में नहीं जा रही। मैं बस आपको मोटी मोटी वो बातें बता रही हूँ जो अपने polity के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज आप क्लास प्लस टू की पॉलिटिक्स politics in India since independence पढ़ोगे, वहां आपको डिटेल में पंजाब की, मणिपुर की, असम की, सिक्किम की, सबकी बातें बताई हुई है, ठीक है, लेकिन मैं उन डिटेल्स में अभी नहीं जाना चाह रही हूँ। तो जूनागढ़, हैदराबाद और जम्मू कश्मीर, इन तीन के ऊपर जब विवाद हुआ तो पटेल साहब ने इनको भी कुछ तिगड़मबाजी करके भारत में मिला लिया। अब जम्मू कश्मीर का विवाद तो आज तक भी है, वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर वाले एरिया पे। अभी देखो यहाँ पे तीन ऑप्शन दे दिए कि या तो ज्वाइन इंडिया, ज्वाइन पाकिस्तान या रिमेन रहो, तुम इंडिपेंडेंट रहो। अब 540 52 प्रिंसली स्टेट्स में से 549 ने इंडिया को ज्वाइन कर लिया और तीन जो हैदराबाद, जूनागढ़, कश्मीर बचे, they refused to join India, उन्होंने कहा हम भारत में नहीं आएंगे। तो हैदराबाद को हमने मिलाया पुलिस एक्शन यानी बल का प्रयोग करके, जिसको ऑपरेशन पोलो के नाम से जानते हैं। जूनागढ़ को रेफरेंडम करा के, रेफरेंडम लोगों के हाथ में ऐसे पर्चे दे दिए, बताओ भाई भारत या पाकिस्तान या इंडिपेंडेंट क्या चाहते हो, तो भारत को चुना गया, तो भारत की तरफ इसको मिला लिया गया, हैदराबाद को, जूनागढ़ को मिला लिया गया। रेफरेंडम क्या होता है, जहां लोगों से डायरेक्ट पूछा जाता है बताओ तुम क्या चाहते हो। जैसे तुमसे कोई पूछ ले कि बताओ तुम कौन सा प्रधानमंत्री चाहते हो, तुम्हें ऐसे दो पर्चे दे दिए कि ए या बी, ठीक है, सब कह रहे हैं बी बी बी, तो आप बी को प्रधानमंत्री बना दिया। This is referendum. ये डायरेक्ट डेमोक्रेसी का एक तरीका है। भारत में डायरेक्ट डेमोक्रेसी नहीं हो सकती बिकॉज अपनी पॉपुलेशन इतनी ज्यादा है, घर में सब्जी क्या बनानी है, पांच बंदे पांच राय देते हैं, प्रधानमंत्री कौन बनाना है इसका डायरेक्ट डेमोक्रेसी करने लगे तो पागल हो जाएंगे, पता नहीं कौन क्या कहेगा, किसके बाल कौन नोच लेगा। तो रेफरेंडम करवाया गया हमने उस समय जूनागढ़, सिर्फ जूनागढ़ में लोगों से पूछा गया और उनकी राय थी कि भारत में मिला जाए और इस तरीके से भारत में ये आ गया, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखनी है, ऑपरेशन पोलो हैदराबाद और जूनागढ़ रेफरेंडम से आ गया। जम्मू कश्मीर की बातें हम यहाँ नहीं कर रहे हैं। अब देखो जो दिल्ली का यूनियन टेरिटरी था, इसको रीडेजिग्नेट किया, मतलब इसका नाम बदला, इसको नेशनल कैपिटल टेरिटरी एनसीटी कहा, ठीक है, जो 69th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1991 से किया गया। पहले इसका नाम था यूनियन टेरिटरी ऑफ दिल्ली, यानी UT ऑफ दिल्ली, दिल्ली एक UT था, लेकिन दिल्ली अपनी राजधानी भी है, ठीक है, अपनी पॉलिटिकल राजधानी है, तो इसको नेशनल कैपिटल टेरिटरी का नाम कब दिया? 69th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1991 से। वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जा चुका है, ठीक है, इस अमेंडमेंट को याद रखोगे। उसके बाद अब देखो क्या हो रहा है, जो अलग-अलग राज्य है, अब आपको पता है भारत के अंदर डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है, भारत के अंदर बहुत सारी विविधता है, कोई इस कल्चर का है, कोई उस कल्चर का है, कोई ये लैंग्वेज बोल रहा है, कोई दूसरी लैंग्वेज बोल रहा है, इस तरीके से भारत के अंदर कल्चर की भरमार है, डाइवर्सिटी बहुत ज्यादा है। और हमें इस डाइवर्सिटी को यूनिफाई करना एक बहुत बड़ा चैलेंज था नेहरू जी के लिए, पटेल साहब के लिए, हमारे बड़े-बड़े दिग्गज नेताओं के लिए। तो अब यहाँ पे लड़ाइयां शुरू हो रही है 1950 के बाद। लड़ाई शुरू हो रही है कैसे? आंध्र प्रदेश के अंदर लड़ाइयां शुरू हो रही है।
आंध्र प्रदेश में ऐसे कहा जा रहा है कि हम तो तेलुगु स्पीकिंग लोग हैं, हम तो तेलुगु स्पीकिंग लोग हैं और हमको इन मद्रासी लोगों से अलग किया जाए। मद्रास जिसको आज के दिन तुम चेन्नई कह रहे हो, कि हमको अलग होना है, हमको नहीं रहना इनके साथ। और यहाँ पे लोगों ने विद्रोह करना शुरू कर दिया। अब नेताओं को चिंता हो रही है, भारत में नेहरू जी को चिंता हो रही है कि इस तरीके से अगर हम एक को अलग कर देंगे, तेलुगु वालों को मद्रासी स्पीकिंग लोगों से अलग कर देंगे, तो कल को पंजाबी वाले कहेंगे हमको हरियाणा वालों से अलग होना है, गुजरात वाले कहेंगे हमको मराठों से अलग होना है। बोले ऐसे तो मेरा भारत एक रहेगा ही नहीं, करें क्या? भारत में क्या होता है, कमेटी बना देते हैं। तो हमने कमेटियां बनाई। तो कमेटी बनाई कौन सी? सबसे पहले, सबसे पहले हमने धार कमेटी बनाई। कौन सी? धार कमेटी। डेट वगैरह अभी पढ़ लेंगे, पहले कंसेप्ट क्लियर करो। हमने धार कमेटी बनाई जिसके लीडर थे एस के धार, और इनकी, इनकी लीडरशिप में हमने कमेटी बनाई और इनको कहा कि तुम बताओ कि क्या भाषा के आधार पे हम राज्यों को बांट दें। तो इन्होंने ये कहा कि इससे भारत टूट जाएगा। नो, भाषा के आधार पे नो लिंग्विस्टिक बेसिस, आप state reorganization का कोई लिंग्विस्टिक बेसिस मत लो, कोई भाषा का आधार मत लो। आधार और बहुत हो सकते हैं लेकिन भाषा का आधार मत लो। अब जब ये बातें चल ही रही थी कि लड़ाई इतनी बढ़ गई कि एक व्यक्ति जिनका नाम था श्री पोटी रमालू, उन्होंने ये कहा कि अगर आंध्रा को अलग नहीं किया, तेलुगु स्पीकिंग लोगों को अलग नहीं किया, तो मैं तो आज अनशन कर रहा हूं और यहीं पे मरूंगा। हमने कहा ऐसे ही मजाक कर रहा होगा, ऐसे कौन मरता है। तो इन्होंने छप्पन दिन की हंगर स्ट्राइक के बाद अपने प्राण त्याग दिए। जैसे ही प्राण त्याग दिए तो पूरे भारत के अंदर ऐसे रोष फैल गया कि तुमने सुनी नहीं, तुम्हारे वजह से बंदा मर गया है और तुमने हमें अलग क्यों नहीं किया। तो यहाँ पे सरकार ने क्या किया, आंध्र प्रदेश को यानी तेलुगु स्पीकिंग लोगों को अलग करना पड़ा, बिकॉज देश के अंदर बहुत सारे दंगे बढ़ने लगे थे, बहुत सारे विवाद बढ़ने लगे थे। अब इनको देख के बाकी लोग भी बोल रहे हैं कि अरे हमें भी अलग होना है, गुजरात वाले बोल रहे हैं मराठों से अलग होना है, हरियाणा वाले बोल रहे हैं पंजाब से अलग होना है, हिमाचल से अलग होना है, अब क्या किया जाए? बोले एक और कमेटी बनाओ। एक और कमेटी बना दी, जेवीपी कमेटी बना दी। जेवीपी से क्या था, जवाहरलाल नेहरू, ठीक है, नेहरू जी, वल्लभ भाई पटेल, वल्लभ भाई पटेल, और पी से था पट्टाभी सीतारमैया, पट्टाभी सीतारमैया, ठीक है। हम लोगों ने क्या किया, ये एक और हम लोगों ने, मे बी मेरी स्पेलिंग गलत हो गई, कई बार बोर्ड पे पता नहीं लगता है, तो पट्टाभी सीतारमैया इनको भी बुला ली, इनको तीनों को की लीडरशिप में हमने कमेटी बना दी। अप्रैल 1949 के आसपास ये कमेटी बन रही है। इन्होंने भी कहा नो, भाषा के आधार पे हम कुछ भी बदलाव नहीं करेंगे। इन्होंने भी मना कर दिया कि बाकी अभी जो हो गया हो गया, अब, अब हम अलग नहीं करेंगे बाकू, बाकियों को। लेकिन देश के अंदर डिमांड, देश के अंदर विद्रोह बढ़ता जा रहा था, रिवोल्ट्स बढ़ते जा रहे थे। तो फाइनली हम लोगों ने क्या किया, एक और कमीशन बिठाया जिसका नाम था फजल अली।
फजल अली, जिसके अंदर तीन लोग थे, के एम पानीकर, के एम पानीकर, ठीक है, एच एन कुंजरू और फजल अली। ये तीन लोगों की अध्यक्षता में हम लोगों ने एक और कमीशन बना दिया, एक और कमेटी बना दी, और इन्होंने कहा कि वन लैंग्वेज वन नेशन नहीं होगा, वन लैंग्वेज वन नेशन नहीं होगा, ऐसे तो सब बट जाएंगे, ये नहीं होगा। हाँ, लेकिन आप language one of the basis मान सकते हो, वन ऑफ द बेसिस और ओनली बेसिस में फर्क है। आप सभी आधारों में से एक आधार मान सकते हो भाषा को, लेकिन सिर्फ यही आधार नहीं मानोगे। आपको हमेशा राज्यों को बांटते हुए national integrity, national security, national unity का ध्यान रखना होगा। अगर आप कहोगे कि हरियाणा में सिर्फ हिंदी स्पीकिंग लोग रहेंगे तो गलत है, ठीक है, पंजाब में सिर्फ पंजाबी स्पीकिंग लोग रहेंगे तो गलत है, इससे भारत टूट जाएगा। तो आप सिर्फ भाषा आधार मत लो, भाषा एक आधार बना लो, लेकिन ओनली बेसिस मत बनाओ। वन ऑफ द बेसिस सही है, लेकिन ओनली बेसिस भाषा मत बनाओ। तो इसके कहने पर, फजल अली आयोग के कहने पे हम लोगों ने सेवेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1956 का पास किया और 14 स्टेट्स और 6 यूनियन टेरिटरी हम लोगों ने बना दी। ये तो था अपना देसी तरीका जो हमने कंसेप्ट जान लिया। अभी हमें डेट्स, डिटेल्स ये सब अपने को जाननी है, तो हमें स्लाइड्स पे चलना पड़ेगा। अब देखो ये क्या कह रहा है कि सबसे पहले आंध्रा स्टेट एक्ट 1953 में ये पहला भाषा के आधार पे अलग होने वाला राज्य था। ये मद्रास से अलग हुआ, ठीक है। आंध्रा में तेलुगु बोली जाती है, मद्रास में मद्रासी बोली जाती है। कुरनूल को आंध्रा स्टेट की कैपिटल बना दिया गया, ठीक है, और जो इसका हाई COURT था वो गुंटूर के अंदर बैठा दिया। किसका? आंध्रा का हाई COURT गुंटूर में बिठा दिया और कुरनूल इसकी कैपिटल बन गई, ठीक। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लिंग्विस्टिक प्रोविंस कमीशन बनाए, 1953 में आंध्रा बन गया है। अब इससे पहले ही हम लोगों ने एक कमेटी बना दी थी, एस के धार। 1948 में हमने एस के धार कमेटी बना दी थी। इसने क्या कहा कि हमें लिंग्विस्टिक फैक्टर नहीं लेना चाहिए, हमें एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के हिसाब से चीजों को बांटना चाहिए। एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के आधार पे चीजों को, भाई तुम तुम ऐसा कर दो कि जितने एरिया को तुम संभाल सकते हो, जितने एरिया को प्रशासन इजीली संभाल सकता है, उसके हिसाब से आप राज्यों को बांट दो, भाषा कोई आधार मत लो। तो ये बात किसने कह दी? ये बात एस के धार कमेटी ने कह दी। अब कुछ समय बाद फिर 1948 में ही एक और कमेटी हमने बैठानी पड़ी, क्योंकि हम इससे डिसअपॉइंट हो गए थे, इसकी वजह से कोई भी लड़ाई रुकी नहीं रही थी, विद्रोह रुकी नहीं रहा था। तो हमने जे वी पी यानी जवाहरलाल नेहरू, वल्लभ भाई पटेल और पट्टाभी सीतारमैया की अध्यक्षता में हमने एक और आ, कमेटी बना दी, एक और आ, कमीशन बना दिया और इसके सामने भी वही सेम क्वेश्चन रखा। इसने भी लैंग्वेज एक आधार को रिजेक्ट कर दिया कि लिंग्विस्टिक बेसिस पे कोई भी बंटवारा नहीं होगा। फाइनली 1953 में फजल अली आयोग आता है।
तीन मेंबर थे इसमें, जिसमें थे चेयरमैनशिप थी फजल अली के पास, एम पानिकर और एच एन कुंजरू, ये तीनों आते हैं। और इन्होंने कहा कि हम रिजेक्ट करते हैं one language one state. One language one state नहीं रहेगा कि लैंग्वेज एक आधार ले लेंगे लेकिन सिर्फ यही आधार हम नहीं रहेंगे क्योंकि हमें बाकी आधार भी रखने हैं। तो इन्होंने कहा कि जब तुम राज्यों को बांटो तो तुम्हें क्या-क्या बातें ध्यान पे रखनी है। एक तो आपको यूनिटी और सिक्योरिटी को स्ट्रेंथन करना है, दूसरा कल्चरल होमोजेनिटी का ध्यान रखना, किसी की संस्कृति को हर्ट नहीं होना चाहिए, फाइनेंशियल, इकोनॉमिक और एडमिनिस्ट्रेटिव चीजों को भी कंसीडर करो। ऐसा नहीं है एक राज्य तुमने बहुत अमीर बना दिया और एक राज्य तुमने बहुत गरीब बना दिया। फाइनेंस, इकोनॉमी और एडमिनिस्ट्रेशन का भी आपको ध्यान रखना होगा। प्लानिंग, प्रमोशन, लोगों के वेलफेयर का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। इस तरीके से ये चार बेसिस यानी लिंग्विस्टिक बेसिस लिया, लेकिन this is not the only base to reorganize any state. ठीक है, ये अकेला एकमात्र, अ, हम लोगों ने आधार नहीं लिया, लिया लेकिन एकमात्र नहीं था। तो ये फजल अली आयोग के कहने पे हमने काम कर दिया और अब इस तरीके से चौदह राज्य बन गए। अब उसके बाद क्या होता है, 1956 के बाद कुछ नए राज्य बन रहे हैं, कुछ नए राज्य एक दूसरे से कार्व आउट हो रहे हैं, कोई जुड़ रहा है, कोई टूट रहा है, और कौन से राज्य कब बन रहे हैं इन पे क्वेश्चंस पूछा जाता है। ठीक है, तो महाराष्ट्र एंड गुजरात की कहानी पढ़ते हैं। महाराष्ट्र एंड गुजरात 1960 की बात है। बॉम्बे नाम का एक जगह थी, उसको दो टुकड़ों में बांट दिया, महाराष्ट्र में और गुजरात में। तो जो बॉम्बे था उसको दो सेपरेट स्टेट्स में डिवाइड कर दिया। मराठी स्पीकिंग लोग महाराष्ट्र में चले गए और गुजराती स्पीकिंग लोग गुजरात में चले गए। फिर दादरा एंड नगर हवेली, ये पोर्टुगीज के पास था, ठीक है, ये हमने टेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1961 से हमने इसको UT बना लिया, ठीक है। इसको 1954 में हमने रिहा करवाया, पोर्टुगीज से हमने लिया इसको, और फाइनली दसवें संवैधानिक संशोधन टेंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1961 से हम लोगों ने दादरा एंड नगर हवेली को एक UT बना दिया। अभी गोवा, दमन एंड दीव, इनकी कहानी पढ़े तो हमने इन तीन टेरिटरी को फिर से पोर्टुगीज से एक्वायर किया, ठीक है, पुलिस एक्शन से ऑपरेशन चला था यहाँ पे, ठीक है, ऑपरेशन विजय करके यहाँ पे एक, अ, पूरा मुहिम चला था गोवा को रिहा करवाने के लिए पोर्टुगीज से। तो 1961 में पुलिस एक्शन यानी बल के प्रयोग से, फोर्स के प्रयोग से हम लोगों ने पोर्टुगीज से इन एरियाज को लिया। और ट्वेल्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1962 से हम लोगों ने गोवा को UT बना दिया था, ठीक है। और फाइनली 1987 में गोवा को स्टेट बनाया गया। पहले गोवा UT बना है, फिर स्टेट बना है, ठीक है। दमन एंड दीव को एक सेपरेट UT बना दिया गया 1987 में ही। फिर पुडुचेरी की बात करें, पुडुचेरी फ्रेंच लोगों के पास था, ठीक है। पुडुचेरी के अंदर चार चीजें आती हैं, पुडुचेरी, कारिकल, माहे और यनम, ये चार चीजें आती हैं। ये क्वेश्चन केबीसी में पूछा गया था एक बार कि कौन-कौन से क्षेत्र आते हैं। तो पुडुचेरी, कराईकल, माहे और यनम, ये चार चीजें पुडुचेरी में आया था। फ्रेंच एस्टैब्लिशमेंट इसके अंडर था, ठीक है, और इसको हमने अक्वायर्ड टेरिटरी कहा। 1962 में इसको हमने लिया और फोर्टीन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से पुडुचेरी हमारा बन गया, इसको एक UT बनाया गया।
नागालैंड 1963 में भारत का हिस्सा बनता है, ठीक है, असम से इसको अलग किया और नागालैंड बना दिया। हरियाणा, हरियाणा जो है वो शाह कमीशन की रिकमेंडेशन पे, जेसी शाह कमीशन था 1966 का, और हरियाणा को पंजाब से बाइफर्केट कर दिया और चंडीगढ़ UT अलग बना दी गई। हिमाचल प्रदेश को 1971 में UT बनाया, पहले पहले ये UT बना था, बाद में इसको state का स्टेटस दिया है। हिमाचल प्रदेश पहले एक यूनियन टेरिटरी था, ठीक है, ये सब एक एरिया था, हरियाणा, पंजाब, हिमाचल प्रदेश और चंडीगढ़, ये एक ही एरिया था। चंडीगढ़ और एचपी को तो हमने UT बना दिया था, हरियाणा और पंजाब को अलग कर दिया था, दो state बना दिए, लेकिन बाद में हिमाचल प्रदेश को हम लोगों ने UT से state का दर्जा दे दिया था, ठीक। उसके बाद, उसके बाद मणिपुर, त्रिपुरा और मेघालय 1972 में दो UT थी, मणिपुर और त्रिपुरा। मणिपुर और त्रिपुरा भी पहले UT थी, ठीक है, और मेघालय एक state था, ठीक है। तो अब हमने क्या किया, मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश भी UT ही थे, लेकिन बाद में हमने इन सबको जो है स्टेटहुड का दर्जा दे दिया था। अभी सिक्किम की बात करते हैं, that is very important. Sikkim की कहानी समझिए आप लोग। देखो सिक्किम के अंदर क्या हुआ, सिक्किम में चोग्याल वंश का, चोग्याल वंश का राज था, और जिस समय सबको ये कहा जा रहा था भारत में आ जाओ, पाकिस्तान में चले जाओ, स्वतंत्र रहो, तो चोग्यालों ने क्या कहा कि हम स्वतंत्र रहना पसंद करेंगे। और जब इन्होंने देखा कि हम तो हैं टिंगू से और भारत है इतना बड़ा, ठीक है, और आसपास मेरे यहाँ चीन फैल गया है, यहाँ नेपाल भी है, भूटान भी है, बड़े-बड़े देश हैं, मैं छोटा सा रह गया सिक्किम, मैं छोटा सा रह गया, कल को मुझ पे कोई अटैक कर दे तो हम कैसे संभालेंगे। तो सिक्किम ने क्या किया, सिक्किम ने भारत से बात की। उस समय इंदिरा गांधी है। सिक्किम ने भारत से ये कहा कि देखो वैसे तो हम आजाद रहना चाहते हैं, हम भारत का हिस्सा नहीं बनना चाहते, लेकिन आप प्लीज हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स को मैनेज कर लेना, आप हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स को मैनेज कर लेना, ठीक है, आप हमारी कम्युनिकेशंस को मैनेज कर लेना, आप हमारी फॉरेन रिलेशंस को मैनेज कर लेना। ये कहा भारत को कि हम अंदर तो आजाद रहेंगे, इंटरनल डिसीजन हमारे होंगे, लेकिन हमारे देश की श-, जो सुरक्षा का ध्यान है वो प्लीज आप रख लेना, हमको प्रोटेक्टोरेट state बना लिया जाए, हमको प्रोटेक्टोरेट state बना लिया जाए। भारत ने कहा नो प्रॉब्लम, कोई दिक्कत नहीं, आज से हम तुम्हारे प्रोटेक्शन करेंगे, कोई इशू नहीं है। कुछ समय बाद सिक्किम देख रहा है कि भारत तो फ्लरिश होता जा रहा है और मैं पिछड़ता जा रहा हूं। तो सिक्किम ने क्या कहा कि हमको ना एसोसिएटेड state बना लो। क्या बना लो? हमको एसोसिएटेड state बना लो।
1974 में हमने क्या किया, सिक्किम को एसोसिएटेड state बना लिया। ये एसोसिएटेड state का मतलब क्या है, यानी जो सिक्किम के लोग हैं वो भारत की संसद में आके बैठने लगे, वो भारत की संसद में आके कार्यवाही सुनते हैं, वोटिंग नहीं कर रहे हैं, संसद में आके बैठने लगे, वोट नहीं कर रहे हैं, कार्यवाही सुनने लगे। भारत की प्लानिंग कमीशन में आके काम सीखने लगे कि भारत प्लान कैसे बना रहा है। तो हमने 1974 में सिक्किम को एसोसिएटेड state बना लिया। लेकिन अगले ही साल थर्टी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल, अच्छा जब ये एसोसिएटेड state बना तो हमने आर्टिकल टू ए में इसको इंक्लूड कर दिया था कि आज से तुम हमारे एसोसिएटेड state हो, तुम्हारे लोग हमारी यहाँ की पार्लियामेंट में, हमारी प्लानिंग कमीशन में हिस्सा बन सकते हैं, लेकिन वोट नहीं करेंगे, डिस्कशन में आप लोग आ सकते हो। तो इस तरीके से सिक्किम हमसे काम सीख रहा था कि इंडिया फ्लरिश कैसे कर रहा है। तो आर्टिकल टू ए हम लोगों ने शामिल कर दिया कि Sikkim is an associated state of India. अभी फुल फ्लेजेड state ये नहीं बना था, ठीक है, ये हम लोगों ने कर दिया 1974 में। फाइनली अब 36वां, ये था थर्टी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, जिससे हमने इसको एसोसिएटेड state बना लिया। अभी फाइनली क्या होता है, अगले ही साल थर्टी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1975 का आता है, जिसमें सिक्किम क्या कहता है कि हम आपके फुल फ्लेजेड state बनना चाहते हैं, हम आपके अंडर रहना चाहते हैं, काम के साथ साथ सब कुछ तुम हमारा जैसे बाकी आपके राज्य है ऐसे सिक्किम को भी अपना राज्य बना लो। तो हमने थर्टी सिक्स कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1975 का पास किया, आर्टिकल टू ए को हटा दिया क्योंकि अब कोई एसोसिएटेड state नहीं रहा था, और इसको हम लोगों ने एक फुल फ्लेजेड state बना दिया। तो ये कहानी थी किसकी, ये कहानी थी हमारी सिक्किम की। तो इस तरीके से सिक्किम जो है वो भारत का एक अभिन्न अंग बन गया, एक इंटीग्रल state बन जाता है, ठीक है। न्यू क्लास अपने हमने थर्टी फिफ्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1974 से उसको एसोसिएटेड state बनाया, ये रहा एसोसिएट state, ठीक है। और थर्टी सिक्स्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से आर्टिकल टू ए को रिपील किया, इसको हटाया, और फिर हम लोगों ने सिक्किम को 22वां state बना दिया, ठीक है। और आज सिक्किम जो है आर्टिकल 371 एफ में एक स्पेशल स्टेटस लेके बैठा है, ठीक। तो ये कहानी मैंने आपको बताई सिक्किम के बारे में। अभी मिजोरम, अरुणाचल और गोवा की बात करते हैं। 1987 में तीन नए राज्य बनते हैं, मिजोरम पीस अकॉर्ड 1985 से, अरुणाचल प्रदेश और गोवा, क्योंकि पहले ये UT बने थे ना, अभी 1987 में तीनों ही state बनते हैं। छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, झारखंड 2000 में बनते हैं, तीन नए state बनते हैं। छत्तीसगढ़ जो है वो मध्य प्रदेश से अलग हुआ, उत्तराखंड जो है वो उत्तर प्रदेश से अलग हुआ, और झारखंड जो है वो बिहार से अलग हुआ। तेलंगाना बनता है 2014 में, ये हमारा ट्वेंटी नाइन्थ state बना था, ठीक है। आंध्रा से कार्व आउट हुआ है, आंध्रा से अलग हुआ था, 1 जनवरी 2014 में ये बना है। अभी फाइनली भारत के अंदर 28 स्टेट्स हैं, और 8 UT हैं। आज के दिन भारत के अंदर 28 राज्य हैं। आज डेट मैं बता रही हूं आपको क्या डेट है, आज 29 अप्रैल के दिन मैं आपकी ये क्लास रिकॉर्ड कर रही हूं। This is 28 state and 8 union territory, ठीक है। तेलंगाना 29वां राज्य बना था, लेकिन जो एक राज्य था पहले जम्मू कश्मीर, उसको हमने UT बना दिया, उसको हमने यूनियन टेरिटरी बना दिया जम्मू कश्मीर को, ठीक है। अब हमने जम्मू कश्मीर और लद्दाख की बात करते हैं। 2019 तक जम्मू कश्मीर और लद्दाख आर्टिकल 370 के अंडर आ रहे हैं, ठीक है। आर्टिकल 370 के अंडर स्पेशल स्टेटस एंजॉय कर रहे थे, लेकिन 2019 में constitution application to Jammu Kashmir आता है, प्रेसिडेंशियल ऑर्डर पास होता है 2019 में, और जम्मू कश्मीर और लद्दाख को दो अलग-अलग यूनियन टेरिटरी बना दिया जाता है। जम्मू कश्मीर अलग कर दिया, लद्दाख अलग कर दिया और दोनों को दो यूनियन टेरिटरी बना दिया। लद्दाख के अंदर कारगिल और लेह डिस्ट्रिक्ट आ रहे हैं, जम्मू कश्मीर के अंदर state of Jammu Kashmir except Kargil and Leh, because Kargil और लेह कहाँ चले गए, लद्दाख के अंदर चले गए। 2019 में ये काम हुआ। अब मैं आपको वो बातें बता रही हूँ उनके बारे में, उन स्टेट्स के बारे में बता रही हूँ जो पहले कभी UT थे, आज state बन गए हैं, जैसे हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो आपको ये चीजें याद रखनी है बिकॉज पेपर में पूछी जाती है। तो कौन-कौन से ऐसे राज्य थे जो पहले UT थे? गोवा 1987 में बना है, दीव एंड दमन, ठीक है, ये मैंने बताया 10th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से। पुडुचेरी, ये भी पहले जो है ये former UTs transformed into present states, ठीक। उसके बाद हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। ये जो है पुदुचेरी तो आज भी यहाँ पे नहीं आएगा, ये पुदुचेरी तो आज भी हमारा UT ही है, ठीक है। तो गोवा, दीव एंड दमन, हिमाचल प्रदेश, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, ये जो है ये पहले UT थे लेकिन आज के दिन state बन गए हैं। तो ये सारी डिटेल जो इंपॉर्टेंट वाली थी मैंने आपको देनी चाहिए, मैंने दी आपको। अभी आपको एमसीक्यू के बारे में मैं आपसे पूछूंगी, ठीक है, एमसीक्यू पूछूंगी, आपको ध्यान से चीजें समझ लेनी है। नहीं अभी कुछ समझ आया तो प्लीज रिकॉल करके सारी वीडियो देख लीजिए। अभी एमसीक्यू मैं आपसे डिस्कस कर रही हूँ, उसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि name the states which were UTs earlier, उन स्टेट्स का नाम बताना है जो पहले UT थे। अब यहाँ आपको कुछ मैंने लिख के दिखाया है, ये इनमें से आपको छांटने हैं कि कौन-कौन से स्टेट्स ऐसे थे जो पहले UT थे। कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट का मैं इंतजार करूंगी। आई होप आप लोग कमेंट करेंगे और बिल्कुल सही आंसर इसका देंगे, और आप लोग इंजॉय भी कर रहे होंगे पूरी सीरीज को। मेरा मकसद ये है कि मैं आपको कुछ हटके बताऊं, कुछ इंटरेस्टिंग बताऊं, जिससे आपको देश की हकीकत, देश के बारे में कुछ पता लगे, अपने भारत के बारे में आपको कुछ पता लगे, और जो हमारे एग्जाम के लिए तो 100% इंपॉर्टेंट है ही, ठीक है। तो हमने ये जाना। Thank you so much, take care, bye bye. इंतजार रहेगा आपके आंसर्स का।